हेलो, जय हिंद दोस्तों, मैं शुभम आपका स्वागत करता हूं आपके अपने इस YouTube channel shubham E ClasseS में। आर्मी स्पेशल बैच 2021 हमारा कंटिन्यू है और आज की जो हमारी क्लास होने वाली है वो हमारी रीजनिंग स्पेशल होने वाली है। और देखिएगा, भले ही आपके एग्जाम में पाँच क्वेश्चन पूछे जाते हैं, बट मैं ये चाहता हूं कि आपके एग्जाम में पांचों की पांचों प्रश्न ठीक हों, राइट। और ये तभी होगा जब आप इसकी अच्छे से प्रैक्टिस करेंगे। इसीलिए मैं वीक में एक दिन आपकी रीजनिंग की क्लास ज़रूर लेता हूं, जिससे आपकी रीजनिंग में भी अच्छे से अच्छी प्रैक्टिस हो सके। तो आज हम टॉप 15 रीजनिंग के क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं और बिल्कुल उसी टाइप के क्वेश्चन डिस्कस करेंगे जैसे आपके एग्जाम में पैटर्न पूछा जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिएगा, प्रश्नों की संख्या 15 है और मैं आपको टारगेट दे रहा हूं 14 प्रश्न ठीक करने का। बट आपको ट्राई ये करना है कि आपके 15 में से 15 प्रश्न ठीक हो, राइट। यदि एक गलत भी होता है तो 14 तो ठीक होने ही चाहिए। रीजनिंग एक बहुत ही अच्छा स्कोरिंग सब्जेक्ट होता है। पहला प्रश्न आपके सामने, जल्दी से आंसर दीजिएगा इस प्रश्न का, जल्दी से आपको इस प्रश्न का आंसर देना है। तो देखिए यहाँ पर क्या रूल फॉलो हो रहा है, यहाँ पर अपोजिट लेटर की सीरीज फॉलो हो रही है, राइट। जैसे कि यहाँ पे ए है और ए का अपोजिट क्या होता है, जेड होता है, राइट। सी का अपोजिट होता है एक्स, एफ का अपोजिट होता है यू और जे का अपोजिट होता है क्यू, राइट। अपोजिट समझ रहे हैं ना कि यहाँ से पहले नंबर पे ए आता है और वहाँ पे लास्ट में जो पहले नंबर पे आता है वो जेड होता है, राइट। ये दोनों एक दूसरे के अपोजिट हैं। ऐसे ही आपको डी एफ आई एम का अपोजिट यहाँ पे बताना है। तो देखिएगा, डी का जो अपोजिट लेटर होता है वो होता है डब्ल्यू, एफ का तो आपको यहाँ पे दिखाई दे ही रहा है यू, आई का अपोजिट होता है आर और एम का अपोजिट होता है एन। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। जिन्होंने भी ऑप्शन ए को आंसर दिया है उनका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। साथ साथ टेस्ट लगाइएगा और लास्ट में अपना स्कोर जरूर बताना है आपको कि आपका स्कोर कितना है। आप देखो जी, प्रश्न संख्या 2 से 4 तक आपको ऐसे बताना है कि निम्न में से कौन सा एक दूसरे से भिन्न है, राइट। तो देखो यहाँ पे आपको बताना है इनमें से कौन सा है जो तीनों से अलग है। तो देखो जी, C D E F, okay, E यहाँ पे लास्ट में है, फिर एफ बाद में है। यहाँ पे है J K L M, S T U last में है और वी उससे पहले है। तो आपको दिखाई दे रहा है जो ऑप्शन बी है जे के एल एम, ये बिल्कुल करेक्ट आंसर है, ये इन तीनों से डिफरेंट है, ओके।
नहीं तो यहाँ पे होना था J K L M, according to series आपका ऐसे होना चाहिए था, बट ये बिल्कुल सिंपल सीरीज में आपको दे रखा है। तो यहाँ पे ऑप्शन बी जिन्होंने भी आंसर दिया है उनका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। चलो क्वेश्चन नंबर थर्ड, इसमें भी आपको बताना है निम्न में से कौन सा है जो अन्य से भिन्न है। जल्दी से आंसर दीजिएगा, हैजा, एड्स, कैंसर या फिर स्वास्थ्य। तो देखो ये तीनों क्या हैं, ये तीनों बीमारियां हैं, ठीक है, और ये स्वास्थ्य क्या है, यह कोई बीमारी नहीं है। तो जिन्होंने भी ऑप्शन इसका डी आंसर दिया है उनका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। रीजनिंग के कुछ क्वेश्चन ऐसे होंगे जो कि आप देखते ही सॉल्व कर लेंगे। चलो क्वेश्चन नंबर फोर आपके सामने है, जल्दी से इस प्रश्न का आंसर दे दो, जल्दी से आंसर दीजिएगा। यहाँ पे क्या लॉजिक फॉलो हो रहा है और राइट आंसर क्या है। तो देखिए यहाँ पर देखो बयासी से तिहत्तर में नौ का अंतर है, ओके, छब्बीस से सतारह में कितने का अंतर है, नौ का अंतर है, है ना। पचपन से छियालीस में भी नौ का अंतर है, बट यहाँ पे छियासठ से अगर मैं अट्ठावन की बात करूँ तो सिर्फ और सिर्फ आठ का अंतर है। तो ऑप्शन बी यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा, right, option B. Question number five आपके सामने, दी गई श्रृंखला में गलत संख्या ज्ञात करें। तो यहाँ पर आपको ये संख्या दी हुई है, ये सीरीज दे रखी है आपको, इसमें आपको बताना है कि गलत संख्या कौन सी है। थोड़ा जल्दी आंसर दीजिएगा, अपना कॉपी पेन साथ में लेकर बैठेंगे, कुछ प्रश्नों में आपको कॉपी पेन की आवश्यकता भी पड़ेगी। तो देखो जी इसके आंसर पे चलते हैं। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर होगा नो। नो जो है यह इस श्रृंखला में गलत है। देखो यहाँ पे आपका होना चाहिए था नौ की जगह दस, ठीक है, दस प्लस चार चौदह, चौदह प्लस पाँच उन्नीस, उन्नीस प्लस छः पच्चीस, पच्चीस प्लस सात बत्तीस और यहाँ पे प्लस आठ, चार पाँच छः सात आठ, ऐसे आपकी सीरीज यहाँ पे बढ़ा रखी है। ओके, यदि हम यहाँ पे नौ कर दें जो कि आपको प्रश्न में दिया है, तो यहाँ पे फिर से पाँच हो जाएगा, यहाँ पे फिर से पाँच हो जाएगा, है ना। दो बार पाँच पाँच हो गया, जबकि पहली बार चार बढ़ा है, दूसरी बार पाँच, तीसरी बार छः बढ़ा है, फिर सात, फिर आठ, ठीक है। तो यहाँ पे नौ की जगह आपका क्या आएगा, दस आएगा। तो यहाँ पे ऑप्शन डी जिन्होंने आंसर दिया है उनका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। बढ़े आगे, चलो क्वेश्चन नंबर सिक्स आपके सामने, जल्दी से इस प्रश्न का आंसर दीजिएगा। यदि टैलेंट को किसी कूट भाषा में लेटेंट लिखा जाता है तो एग्जॉटिक को कैसे लिखेंगे?
तो जल्दी से आंसर दीजिएगा, आंसर आने शुरू हो चुके हैं। देखो T A L E N T, that's called talent. अब टैलेंट को लिखा यहाँ पे लेटेंट। तो यहाँ पर मैं एक चीज़ देख रहा हूँ कि जो लास्ट के ये जो तीन अक्षर हैं ये बिल्कुल सेम टू सेम हैं, इनमें कोई भी चेंजेस नहीं किया है। और यहाँ पे क्या चेंजेस हुआ है कि बीच वाला अक्षर बिल्कुल सेम है और जो लास्ट के जो दो हैं ये पहले तीन वाले ये आपस में एक्सचेंज किया हुआ है, राइट। तो अब देखो E X O T I C, तो लास्ट में आपके तीनों अक्षर टी आई सी ही रहेंगे, लास्ट में कोई चेंज नहीं होगा, ठीक है। अब ये जो है आपस में एक्सचेंज हो जाएंगे, तो यहाँ पे होगा ओ एक्स ई। कौन से ऑप्शन में है? O X E T I C, option C में आपको दिखाई दे रहा है। तो जिन्होंने भी ऑप्शन सी को आंसर दिया है उनका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। चलो बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन पे। लो जी जल्दी से आंसर दीजिएगा इस प्रश्न का, फटाफट से आंसर दीजिएगा, डायरेक्शन से ये क्वेश्चन है। तो सबसे पहले मैं आपके लिए डायरेक्शन बना देता हूं। ओके, ये होता है पूरब, ये होता है पश्चिम, ऊपर है उत्तर और नीचे है दक्षिण। अब इस प्रश्न के सॉल्यूशन पर चलते हैं। देखो रवि शाम की सैर में सूर्य की ओर तीन किलोमीटर चला। अब यहां पे बात हो रही है शाम की, तो शाम को सूरज कहाँ होता है? पश्चिम दिशा में होता है। हल्की सी आपको कॉमन सेंस यहाँ पे यूज करनी है। तो रवि शाम की सैर में सूर्य की ओर तीन किलोमीटर सैर करता है। तो रवि इस समय यहाँ पे है, तीन किलोमीटर सैर किया तो यहाँ पे पहुंच गया पश्चिम दिशा में। फिर अपने बाईं ओर मुड़ता है, ठीक है, ये भाई नहीं है, यहाँ पे बाईं है। फिर अपने बाईं ओर मुड़ता है, तो यहाँ से उसका बायां कहाँ गया? नीचे चला गया। मुड़कर दो किलोमीटर चलता है। फिर वह अपने दाईं ओर मुड़ता है, तो अब उसका फेस नीचे है तो उसका दायां किधर होगा? उसका दायां इस साइड होगा, और ये चलता है तीन किलोमीटर। अंत में वह अपने दाईं ओर मुड़कर दो किलोमीटर चलता है, तो ऊपर की ओर जा रहा है। रवि अब किस दिशा की ओर चल रहा है? तो उत्तर दिशा की ओर रवि इस समय गति कर रहा है। जिन्होंने भी ऑप्शन सी को आंसर दिया है उनका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। मैं उम्मीद करूंगा आपको समझ में आ रहा होगा। यदि आपको डायरेक्शन वाले चैप्टर में कुछ डाउट्स हैं तो बताइएगा, इसके ऊपर हम आपको कंप्लीट वीडियो देंगे, राइट। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
क्वेश्चन नंबर एट आपके सामने, सही विकल्प चुने। तो यहाँ पे ऑप्शन आपके सामने है, ये आपके सामने प्रश्न संख्या है। आपको बताना है जैसा ये पैटर्न है वैसे यहाँ पे कौन से ऑप्शन में पैटर्न फॉलो हो रहा है। तो जैसा आप सभी को दिखाई दे रहा है, मैं बढ़ रहा हूँ डायरेक्ट सॉल्यूशन पे। यदि आपको समय चाहिए तो आप पहले वीडियो को पॉज करके आंसर दीजिएगा, राइट। तो देखो तेईस प्लस सात तीस और तीस प्लस सात सैंतीस। तो मुझे क्या दिखाई दिया कि दोनों तरफ सेवन और सेवन प्लस किया हुआ है। तो ये आपके ऑप्शन बी में ही ऐसा दिखाई दे रहा है। ऑप्शन बी तेरह प्लस सात, सॉरी छः प्लस सात तेरह, तेरह प्लस सात बीस। बाकी जो ऑप्शन है वो आपके सामने तीनों की तीनों रॉन्ग हैं। तो जिन्होंने भी ऑप्शन बी को आंसर दिया है इस प्रश्न का उत्तर उनका सही है। चलो क्वेश्चन नंबर नाइन का आंसर देंगे जल्दी से। और देखिएगा ये जो रीजनिंग है ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, आपको हफ्ते में कम से कम एक से दो दिन इसकी प्रैक्टिस जरूर करनी चाहिए। यदि आपके एग्जाम में पांच प्रश्न आ रहे हैं तो पांचों की पांचों सही होने चाहिए। लो एक क्वेश्चन आपके सामने ऐसा भी आता है पेपर में। अब देखो आपको मैं पहले बता दूं कि यदि मैं बोलूं राम श्याम से बड़ा है तो इसको हम ऐसे करके दर्शाएंगे, ओके। जिस तरफ मुंह खुला होगा वो यानी कि बड़ा होगा, ये आपके बड़े का साइन होता है, ठीक है। ये आपको ध्यान रखना है। हम इसी ट्रिक से इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे और ऐसे प्रश्नों में हम सभी का जो साइन है वो एक जैसा कर देंगे। देखो मैं सॉल्व करके बताता हूं, आपको ज़्यादा समझ में आएगा। सीमा का छोटा भाई सोहन सीता से आयु में बड़ा है। देखो जी यहाँ पे एस से हो गई सीता, सीता से आयु में कौन बड़ा है? सोहन बड़ा है, ठीक है। और सीमा का छोटा भाई है तो यानी कि सीमा जो है वो सोहन से बड़ी है। समझ पा रहे हो? तो देखो सोहन जो है वो सीता से बड़ा है और सीमा जो है वो सोहन से बड़ी है। अब यहां पर देखिए श्वेता दीप्ति से छोटी है किंतु सीमा से बड़ी है। सीमा से बड़ी कौन है यहाँ पे? श्वेता है। इसको थोड़ा सा और छोटा बनाते हैं। यहाँ पर देखिएगा यहाँ पे हो गया हमारा सीता, सीता से जो है सोहन बड़ा है और सोहन से बड़ी कौन है? सीमा है, तो एस I am कर दिया। अगली लाइन है श्वेता दीप्ति से छोटी है किंतु सीमा से बड़ी है। अब सीमा से बड़ी कौन है? श्वेता है, ओके। परंतु श्वेता जो है वो दीप्ति से छोटी है, तो यानी कि दीप्ति जो है वो श्वेता से भी बड़ी हो गई।
ओके, अब आपसे बोला है आयु में सबसे बड़ी कौन है, तो हमको दिखाई दे रहा है दीप्ति जो है वो आयु में सबसे बड़ी है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। तो जिन्होंने भी ऑप्शन ए को आंसर दिया है उनका उत्तर बिल्कुल सही है। मैं उम्मीद करूंगा सभी को यह प्रश्न समझ में आया होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 10 पे चलते हैं फटाफट से। यह देखिए, ये वाला प्रश्न आपके एक नंबर के एग्जाम में आया हुआ था। एक कक्षा में सोहन का स्थान ऊपर से सातवां है और नीचे से छब्बीसवां है। कक्षा में कुल कितने विद्यार्थी हैं? और ऐसा प्रश्न मैं आपको बहुत बार करवा भी चुका हूं। देखिए, सोहन का स्थान ऊपर से सातवां है और नीचे से छब्बीसवां है। यदि मैं इनको जोड़ दूं तो इनका जोड़ तैंतीस होगा। ओके, अब देखो सोहन को हमने ऊपर से भी काउंट किया है और नीचे से भी काउंट किया है। सोहन जो है वो दो बार काउंट हो चुका है, तो हम एक बार का सोहन माइनस कर देंगे तो टोटल कितने विद्यार्थी हैं? थर्टी टू विद्यार्थी हैं। ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। इस टाइप के प्रश्नों को आप इसी ट्रिक के साथ सॉल्व करेंगे। मैं उम्मीद करूंगा सभी को समझ में आया होगा। चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन की तरफ। और देखिए उससे पहले बोल दूं, यदि आपने अभी तक हमारा ये सेशन लाइक नहीं किया है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। यदि आपका कोई फ्रेंड आर्मी की तैयारी कर रहा है तो उसे हमारा यह वीडियो ज़रूर शेयर करेंगे। और यदि आपको लगता है कि हमारा ये चैनल आप सभी की एग्ज़ाम प्रिपरेशन के लिए हेल्पफुल है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएंगे। बढ़ते हैं सॉल्यूशन पे। ग्यारहवां क्वेश्चन है, सी माता है ए और बी की, यदि डी पति है बी का तो सी का डी से क्या रिश्ता है? पहले कॉपी पेन लेकर खुद से सॉल्व कीजिएगा। और ब्लड रिलेशन के ऊपर तो मैं आपको अभी तीन चार दिन पहले ही बिल्कुल कंप्लीट वीडियो दे चुका हूं। ब्लड रिलेशन को अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो उसको जाकर ज़रूर देखिएगा। उस सेशन को देखने के बाद आपका कोई भी डाउट नहीं रहेगा। देखो, मैंने आपको बोला था कि जो माता और पिता होंगे उनको हम ऊपर दर्शाएंगे, फादर और मदर को हम ऊपर दर्शाएंगे, सन एंड डॉटर को हम नीचे दर्शाएंगे। ओके, जो मेल होगा उस पर प्लस का साइन और जो फीमेल होगा उस पर माइनस का साइन। भाई और बहन को हम सीधी रेखा में दर्शाएंगे और पति और पत्नी को हम एक दूसरे के बराबर रख के दर्शाएंगे। Got it? अब बढ़ते हैं सॉल्यूशन पे। तो देखिए, सी माता है ए और बी की, सी माता है, सी पे माइनस का साइन। किनकी माता है? ए और बी की माता है। ठीक है, अब ये भाई भाई भी हो सकते हैं, ये भाई बहन भी हो सकते हैं। बोला है कि डी पति है बी का, यानी कि बी तो लड़की हो गई और ये पति है तो बराबर में दर्शाएंगे डी पति है बी का और पति पे प्लस का साइन।
सी का डी से क्या रिश्ता है? सी जो है वो डी की क्या लगेगी? सी डी की सास लगेगी, ऑप्शन डी करेक्ट आंसर होगा। यदि आपको यह ब्लड रिलेशन वाला सिस्टम समझ में नहीं आया तो ब्लड रिलेशन का हमारा कंप्लीट वीडियो है, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगा ब्लड रिलेशन वाले टॉपिक का, उसको जाकर ज़रूर देखिएगा, आपके सभी डाउट वहां से क्लियर हो जाएंगे। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 12 की तरफ। लो जी, इस प्रश्न का आंसर जल्दी दीजिएगा, क्या इस प्रश्न का उत्तर होगा? देखो ए जो है वो अल्फ़ाबेट में एक नंबर पे आता है। अब देखो यहाँ पे ए एक नंबर पर आता है, सी तीसरे नंबर पे आता है और ई जो है वो पांचवें नंबर पे आता है। यदि हम इनको जोड़ दें तो ये आपका 9 बन रहा है, यानी कि आपकी ये वाली सीरीज फॉलो हो रही है। गॉट इट? अब आपको बताना है ए, डी और एफ का मान क्या होगा। ए का मान एक प्लस डी का मान चार प्लस एफ का मान छः, राइट। अब इनको जोड़ना है, छः चार दस और एक ग्यारह। ऑप्शन डी जिन्होंने भी आंसर दिया है उनका आंसर सही है। क्वेश्चन नंबर तेरह पर चलते हैं और सेशन खत्म होने के बाद सभी के सभी मुझे अपना स्कोर कमेंट करेंगे। इस क्वेश्चन में बहुत सारे विद्यार्थियों को प्रॉब्लम हो सकती है, थोड़ा सा अच्छे लेवल का क्वेश्चन है तो जितनी जल्दी हो सके इस प्रश्न का आंसर दीजिएगा। तो बढ़ते हैं सॉल्यूशन में। देखो यहाँ पे क्या कर रखा है कि पहली दो संख्याओं को जोड़ के ये लिखा है, फिर जो अगली संख्या है वो इससे पहले वाली दो संख्याओं को जोड़ के लिखी है, फिर जो अगले वाली संख्या है वो इससे पहले वाली दो संख्याओं को जोड़कर लिखी है। जैसे कि ज़ीरो और एक को जोड़ने से क्या बन रहा है, ज़ीरो और एक को जोड़ने से एक बन रहा है, एक और एक को जोड़ने से दो बन रहा है, फिर दो और तीन को जोड़ने से कितना बन, दो और एक को जोड़ने से कितना बन रहा है, तीन बन रहा है। फिर तीन और दो को जोड़ेंगे तो अगली संख्या बनेगी पाँच। अब पाँच और तीन को जोड़ेंगे तो अगली संख्या क्या बनेगी, आठ बनेगी। ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर होगा। ये क्वेश्चन थोड़े से अच्छे लेवल का था, मैं उम्मीद करूंगा आप सभी को समझ में आया होगा। क्वेश्चन नंबर चौदह आपके सामने स्क्रीन पर, जल्दी से इस प्रश्न का आंसर दीजिएगा कि यहाँ पे डैश में क्या आएगा। तो बढ़ते हैं इस प्रश्न के सॉल्यूशन पे। तो देखो यहाँ पे सभी में क्या किया हुआ है, पाँच पाँच प्लस किया हुआ है, सत्ताईस पाँच बत्तीस, बत्तीस पाँच सैंतीस, तो यहाँ पे बयालीस और पाँच कितना होगा, फोर्टी सेवन होगा। तो ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। जिन्होंने भी ऑप्शन ए दिया है उनका उत्तर बिल्कुल करेक्ट है, राइट। चलो क्वेश्चन नंबर पंद्रह है और आज का लास्ट क्वेश्चन, और वीडियो खत्म होने के बाद बताइएगा कि आपका स्कोर कितना था।
जल्दी से बताइएगा यहाँ पर क्या सीरीज फॉलो हो रही है, यहाँ पे आपका क्या आएगा। तो देखो ए के बाद आता है बी, सी के बाद आता है डी, ई के बाद आता है एफ और जी के बाद आता है एच। ये सीरीज यहाँ पे फॉलो हो रही है। आई के बाद कितना आएगा, जे आएगा, के के बाद क्या आएगा, एल आएगा, एम के बाद एन और ओ के बाद पी। तो ये कहाँ पे है, J L N P, J L N P. Option C जिन्होंने भी आंसर दिया है उनका आंसर बिल्कुल करेक्ट है जी। तो गाइज ये थे आपके टॉप 15 रीजनिंग के मिक्स प्रश्न। मैं उम्मीद करूंगा आप सभी को सेशन हेल्पफुल लगा होगा और बताइएगा आपका स्कोर कितना है और आपको आज की क्लास कैसी लगी, राइट। और जिन्होंने अभी तक हमारे ऑनलाइन टेस्ट सीरीज़ नहीं खरीदी है, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगा, जाके ऑनलाइन टेस्ट सीरीज़ ज़रूर खरीदिएगा। ये आपके आने वाले सभी आर्मी के एग्ज़ाम के लिए महत्वपूर्ण होगी। मिलते हैं कल किसी और अच्छे टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।